हेलो साथियों, very good evening, good evening, good evening साथियों। Gyan Ghar यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। ssc CGL का प्रैक्टिस सेट चल रहा है और हम लोग को बचे हुए 30 दिनों में एक दिन बीत गए, बचा हुआ हमारा 29 दिन है। इस 29 दिन को हम लोग यूं यूटिलाइज करें कि हमारा स्कोर बढ़ करके 140 पार हो जाए और हम ssc CGL का टायर 1 या टीयर 1 क्लियर कर ले, राइट। तो आइए आज हम लोग सेट के प्रैक्टिस को शुरू करने से पहले बिल्कुल धमाकेदार अंदाज में आते हैं। आपके लिए सुनने के बाद आप एनर्जेटिक हो जाएंगे और समय को पॉजिटिव दिशा देंगे, समय को यूटिलाइज करेंगे। बीत लो हर लम्हा को बीत जाने से पहले, बीत लो हर लम्हा को बीत जाने से पहले, लौट कर यादें आती हैं, वक्त नहीं। वक्त अगर एक बार चला गया चाह के भी वापस नहीं ला सकते हैं। इसलिए जो वक्त है आपके पास, बचे हुए वक्त को यूं यूटिलाइज करिए जैसे मानो 30 दिन ही हमारा एक साल के बराबर हो। इस तरह से हमको इसको यूज़ करना है। और यकीन जानिए अगर ईमानदारी और लगन के साथ इसको यूज़ किया जाए तो समय ज़्यादा नहीं लगेगा, ठीक है ना। और स्कोर आपका बहुत अच्छा हो जाएगा। ये मुझे पता है कि आपके अंदर पोटेंशियल, इफिशियंसी, क्षमता बहुत ज़्यादा है। आइए हम लोग सेट पे आते हैं। क्या सेट है आज का? आपका सेट है आज का, सेट को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। क्या प्रश्न? प्रोपीन का रासायनिक सूत्र क्या है? तो प्रोपीन, ये आपको प्रोनाउंसिएशन से लग रहा है, ये इन लास्ट में जो प्रोनाउंसिएशन हो रहा है वो इन पे हो रहा है। और मैं कलम का कलर चेंज करता हूं और देता हूं मैं व्हाइट, ठीक है। चलिए, प्रोपीन का जो रासायनिक सूत्र है वो हमारा किस फैमिली से जो बिलोंग करता है, तो लास्ट में हमारा उच्चारण आ रहा है इन पे आ रहा। किस पे आ रहा? इन पे आ रहा। और इन का जो है हम लोग बोलते हैं अल्कीन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अल्कीन बोलते हैं। और अल्कीन का सूत्र होता है C N H two N, यानी जितना कार्बन, एन क्या है, नंबर ऑफ कार्बन प्रदर्शित करता है, जितना कार्बन होगा उसका डबल हाइड्रोजन होगा, उसी को हम लोग अल्कीन कहते हैं। और प्रोपीन के लिए कार्बन की संख्या होती है, प्रोपीन में प्रोप के लिए अगर प्रोप यूज किया जा रहा है तो उसमें कार्बन की संख्या मतलब एन का वैल्यू होता है 3, एन का वैल्यू होता है 3। यदि पुट करिएगा एन का वैल्यू 3 तो ये सी थ्री हो जाएगा और एच 3 का डबल करिएगा तो ये 6 हो जाएगा। इसका मतलब प्रोपीन का जो स्ट्रक्चर हुआ सी थ्री एच सिक्स हुआ, ये करेक्ट आंसर हुआ आपका। यहीं पे कुछ बात हम लोग कर लेते हैं। ये अल्कीन पूछ दिया है, यहीं पे अगर अल्काइन पूछ देता तो अल्काइन का फॉर्मूला क्या होता है? तो अल्काइन का फॉर्मूला जो होता है C N H two N minus two होता, ये अल्काइन का होता। आखिर दोनों क्या अंतर है अल्कीन और अल्काइन में? अल्कीन में कहीं भी आपको कार्बन कार्बन के बीच एक डबल बंद दिखेगा, जबकि अल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच आपको एक त्रिआबंध दिखेगा। ये माइंड में रखिएगा आप। दोनों में क्या अंतर है? दोनों जो है सेम फैमिली से बिलोंग तो नहीं करता है, ये दोनों के दोनों अनसेचुरेटेड है, असंतृप्त है। यानी अल्काइन और अल्कीन कैसा है? ये असंतृप्त है। इसके बारे में याद रखिए, असंतृप्त होने के कारण ये अति क्रियाशील है, अति क्रियाशील है दोनों, ठीक है। चलिए यहीं पे अगर कम क्रियाशील की बात करें तो हमारे पास एक ही इकलौता अल्केन है, और अल्केन का फॉर्मूला हमारे पास लिख लीजिए इसको भी। अल्केन का फॉर्मूला होता है C N H two N plus two, यानी जितना कार्बन उसके डबल से हाइड्रोजन कर दीजिए और उसमें दो अपने तरफ से जोड़ दीजिए तो ये कहलाएगा हमारा अल्केन, ठीक है। अल्केन फैमिली से ही आने वाले हमारे पास कौन, आपने पेट्रोल का नाम सुना होगा, ठीक है। यहाँ पे लिख लीजिए, आपसे पूछेगा कि पेट्रोल में कौन सा गैस डाला जाता है, तो अल्केन फैमिली से आने वाले हमारे हैं ब्यूटेन प्लस प्रोपेन, और कभी-कभी पेंटेन भी डाल देता है। मतलब पेंटेन, ब्यूटेन बोला जाता है, ब्यूटेन में कार्बन की संख्या चार, प्रोपेन बोला जाता है प्रोपेन में कार्बन की संख्या तीन, और पेंटेन बोला जाएगा इसमें कार्बन की संख्या होगा पांच, ठीक है। यानी क्या होता है ना कि कभी-कभी पेट्रोल में इन तीनों गैसों का मिश्रण भी डाला जाता है या अकेले भी डाला जाएगा। और पेट्रोल का दूसरा नाम याद रखिए, कभी-कभी इसको गैसोलीन भी कहते हैं, यानी पेट्रोल का दूसरा नाम क्या है, गैसोलीन है दूसरा नाम, ठीक है ना, दूसरा नाम पेट्रोल का गैसोलीन है, राइट। तो ये मुख्य बातें याद रखनी थी। और यहीं पे बात कर लिया जाए कि अल्कीन, अल्केन और अल्काइन में सबसे ज़्यादा अम्लीयता किसकी होगी, तो सबसे ज़्यादा अम्लीयता जो होगी आपका अल्काइन की होगी, ये हाईली एसिडिक होगा। ये बात भी आप याद रखिए, हाईली क्या है, एसिडिक होगा, ये बातें आपको माइंड में रखनी है। चलिए आइए अगला प्रश्न में आते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, वित्तीय वर्ष में सरकार की अनुमानित प्राप्तियों और व्यय का वार्षिक विवरण जाना जाता है। तो यानी ये जानिए आप कि जो सरकार का अनुमानित है, यानी जो सरकार आकलन कर रखा है जिससे प्राप्ति और व्यय का जो विवरण होता है उसको हम लोग बजट कहते हैं। क्या कहते हैं? बजट कहते हैं। तो इसका तो आंसर हो गया बजट। अब आपसे पूछा जाएगा कि क्या बजट के बारे में संविधान में कोई उल्लेख है? तो संविधान में बजट के बारे में उल्लेख नहीं है, बट वित्तीय वार्षिक जो है विवरण के बारे में है। वित्तीय या वार्षिक वित्तीय विवरण जो है, वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में के रूप में संविधान में है। आपसे पूछे अनुच्छेद कितना? अनुच्छेद 112, ये अनुच्छेद 112 है, ठीक है, जिसमें बजट का यानी बजट का शब्द का उल्लेख तो संविधान में नहीं मिलता है, लेकिन बजट से संबंधित एक टर्म है वार्षिक वित्तीय विवरण, जिसका अनुच्छेद 112 में मिलता है। यहीं पे दो टर्म कभी-कभी इकोनॉमिक्स से दो टर्म पूछा जा सकता है। क्या पूछता है याद रखिएगा, दो टर्म जो है मान में रखने वाली बात है। क्या बोलिए, एक होता है योजना के अकॉर्डिंग और एक होता है गैर योजना। योजना के अकॉर्डिंग जिसमें सरकार जो होता है किसी क्या कहते हैं किसी प्लेस को बनाने में यानी विकास के रूप में जो पैसा खर्च करता किया जाता है उसको हम लोग योजनागत कहते हैं, योजनागत कहते हैं। विकास के रूप में खर्च किया जाए यानी पैसा सरकार वहां खर्च करेगी विकास के लिए, विकास के रूप में। और गैर योजनागत क्या कहलाता है? तो गैर योजनागत सरकार मान लीजिए डिफेंस में रक्षा पे खर्च करे या वेतन पे खर्च करे तो ये कहलाता है गैर योजनागत। यानी आप लिख लीजिए रक्षा, ये कभी कभी टर्म जो है पूछ लेता है रक्षा और गैर योजनागत, सॉरी रक्षा और क्या, रक्षा और वेतन, ये कहलाता है गैर योजना। बजट से ही संबंधित एक बात याद रखिएगा कि वर्ष 1921 में रेल बजट और आम बजट को यानी बजट के भारत में दो रूप थे। ये दो रूप कब किया गया? वर्ष 1921 में। क्या था? एक रेल बजट अलग से निकलती थी और एक आम बजट अलग से निकलती थी। आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में अब कुल कितने बजट निकाले जाते हैं, तो वर्तमान में एक बजट निकाले जाते हैं। तो ये आखिर एक बजट यानी दोनों जो है दोनों एक एक ही साथ मिला कब, विलयन कब हुआ, विलय किया कब? ये एनडीए सरकार 2017 माननीय नरेंद्र मोदी जी ने मिला दिया। ठीक है, यानी आपसे एक प्रश्न बन सकता है कि आम बजट और रेल बजट को एक साथ जो है विलीन या मर्ज कर दिया गया कब? बोलिए 2017 में किस सरकार ने की? एनडीए सरकार ने की। इससे पहले यानी 1921 से लेकर के 2017 तक दो बजट निकाले जाते थे, एक रेल बजट अलग और आम बजट अलग। अब जो है दोनों मिलकर के एक ही बजट होता है, उसका नाम है आम बजट। और वित्तीय वर्ष होता है अप्रैल से लेकर के मार्च तक, अप्रैल से मार्च तक ये कहलाता है वित्तीय वर्ष।
ठीक है, चलिए तो ये बातें मुख्य बातें जो है याद रखिएगा। आइए अगला प्रश्न में आता हम लोग। शास्त्रीय नृत्य के रूपों में, यानी शास्त्रीय नृत्य रूपों को बढ़ावा देने में उनके अद्वितीय योगदान के लिए तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम के निवासी नर्तक के रूप में किसे सम्मानित किसे सम्मानित किया गया है? किसे सम्मानित किया गया है? तो बिल्कुल आपका सही आंसर है यामिनी कृष्णमूर्ति। क्या है? यामिनी कृष्णमूर्ति, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यामिनी कृष्णमूर्ति के बारे में संबंध रखिएगा कि ये भरतनाट्यम के साथ साथ भरतनाट्यम के साथ साथ इनका संबंध जो है भरतनाट्यम के साथ साथ जो संबंध रहा है किसे रहा है? बोलिए किसे रहा है? हाँ, आंध्र प्रदेश का एक राजकीय नृत्य है कुचिपुड़ी। यानी आपसे पूछा जाए भरतनाट्यम के साथ साथ जो है यामिनी मूर्ति का और किस नृत्य संबंध है, तो याद बता दीजिएगा कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है। ठीक है, यहीं पे बात हम लोग अगर करें किनसे, किनके बारे में, उमा शर्मा के बारे में। उमा शर्मा का संबंध किससे? एक बात मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि यामिनी कृष्णमूर्ति जो है कृष्णमूर्ति क्या संबंध जो है कुचिपुड़ी से, तो कुचिपुड़ी में जो है यामिनी कृष्णमूर्ति को बोला जाता है मशाल वाहक। क्या बोला जाता है? मशाल वाहक के नाम से जाना जाता है। यानी यामिनी कृष्णमूर्ति को कुचिपुड़ी में मसाल वाहक के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? मसाल वाहक के नाम से जाना जाता है। ये बातें आप माइंड में रखिएगा। चलिए वही बात कर लेते हैं। अगला ऑप्शन हमारे पास जो है उमा शर्मा। उमा शर्मा के बारे में याद रखेंगे। उमा शर्मा का संबंध जो है कथक से है। ठीक है, कथक कहाँ का है? यूपी का। कथक का मतलब हमने बताया था कि वैदिक सब संस्कृति सबसे लिया गया है, जिसका मतलब होता है कहानी, ये बता करके है। चलिए रुक्मणी देवी की अगर बात किया जाए तो रुक्मणी का संबंध किससे है? तो आप रखिएगा रुक्मणी का संबंध जो है भरतनाट्यम से। किससे? भरतनाट्यम। ठीक है, कभी कभी क्या होता है ना कि रुक्मणी के बारे में कभी कभी पूछ दिया जाता है कि इनमें से कौन जो है शास्त्रीय नृत्य होने के साथ साथ उनका संबंध यानी या वो एनी बेसेंट से बहुत ज़्यादा प्रेरित थी, तो एनी बेसेंट से प्रे, जो प्रेरित रहने वाली है रुक्मणी देवी ही है। यानी एनी बेसेंट से प्रेरित रहने वाले, एनी बेसेंट से प्रेरित हुए कौन? रुक्मणी देवी। ठीक है, दूसरी बात इनके बारे में याद रखिएगा, ये जो है रुक्मणी देवी को शायद नृत्य के साथ साथ जो है थियो थियोसोफिस्ट भी कहा जाता है या थियोसोफिस्ट से भी संबंध रखे थे, ठीक है। रुक्मणी देवी के बारे में एक बात और आपको याद रखना है, क्या याद रखना है कि ये जो है कला के क्षेत्र में, कला क्षेत्र में एक फाउंडेशन भी डेवलप की, संस्था फाउंडेशन, कला क्षेत्र फाउंडेशन संस्था डेवलप की। तो ये आपको याद रखना है रुक्मणी देवी के संबंधित। चलिए रागिनी देवी, रागिनी देवी का संबंध किससे है? तो आप याद रखिए रागिनी देवी का संबंध मोहिनी अट्टम से है। किससे? मोहिनी अट्टम। मोहिनी अट्टम कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? याद रखिए केरल का। तो ये मुख्य तथ्य जो है आप याद रखेंगे इनसे संबंधित, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत है यहाँ? आइए अगला प्रश्न में हम लोग आते हैं। अगला प्रश्न है, भारत संविधान के किस भाग में संघ कार्यपालिका, कार्यपालिका के प्रावधान शामिल है? यहाँ संघ की बात आ गया तो संघ जो है हमारा भाग पांच में है। संघ किस में है? भाग पांच में है, ठीक है। और भाग पांच का जो अनुच्छेद अगर स्टार्ट अगर आपसे पूछ दिया जाए कि भाग पांच का अनुच्छेद कब कहाँ से कहाँ शुरू है, तो याद रखिएगा इसका भाग पांच का अनुच्छेद जो है बावन से एक सौ इक्यावन तक है, ठीक है। चलिए, और बावन से एक सौ इक्यावन तो यहीं पे हम लोग क्लासीफाई कर देते हैं कि आखिर बावन से एक सौ इक्यावन में कैसे कैसे है। तो आपको याद रखना है बावन अनुच्छेद, इधर लिखते हैं हम लोग अनुच्छेद बावन से तिरसठ तक जो है ये राष्ट्रपति से संबंधित है। किससे? राष्ट्रपति से संबंधित। वहीं आपको अगर पूछ दिया जाए अनुच्छेद है ना, मारते चले जाइए इसको, ठीक है ना, तिरसठ से लेकर के एक मिनट को, तिरसठ से इकहत्तर जो है ये आपका उपराष्ट्रपति से है, ठीक है। अनुच्छेद चौहत्तर से पचहत्तर ये आपका मंत्रिपरिषद से है। अनुच्छेद छिहत्तर जो है आपका अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी से है। मुख्य मुख्य तथ्य याद रखिएगा महान्यायवादी से। अभी महान्यायवादी कौन है? के के वेणुगोपाल, कल के डिस्कशन में हम लोग बताए थे। चलिए ये चीज़ आप जो है एक सिलसिलेवार में रख लीजिएगा माइंड में। अनुच्छेद चौहत्तर के बारे में मुख्य बात याद रखिएगा कि अनुच्छेद चौहत्तर जो है ये राष्ट्रपति के सलाह के लिए एक मंत्रिपरिषद का गठन, ठीक है। और अनुच्छेद पचहत्तर क्या कहता है? प्रधानमंत्री की नियुक्ति और मंत्री पद की नियुक्ति, ये अनुच्छेद पचहत्तर में कहता है, ये बात याद रखिए। बाकी हमने तिरसठ से इकहत्तर की चर्चाएं कर चुके हैं और बासठ से तिरसठ में है, इसमें भी आप याद रखिए बासठ जो है भारत का एक राष्ट्रपति होगा, अनुच्छेद बावन कहता है, बासठ नहीं अनुच्छेद बावन कहता है। अनुच्छेद चौवन राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित है, अगर चुनाव में किसी तरह का मत विभेद हो गया हो तो अनुच्छेद अंठावन आएगा। अनुच्छेद साठ में जो है क्या है, अनुच्छेद साठ से संबंधित जो है क्या है, शपथ है, राष्ट्रपति का शपथ। और वन अनुच्छेद इकसठ में महाभियोग की मामला आता है, ठीक है, महाभियोग। चलिए वहीं अदर हमारा भाग है, अदर भाग की हम लोग बात कर ले तो अदर भाग जो है हमारा भाग तीन जो है ये आपका मौलिक अधिकार है। क्या है, मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार का अनुच्छेद कहां से कहां तक है, तो आप याद रखिएगा अनुच्छेद बारह से पैंतीस है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस है मौलिक अधिकार का, ठीक है। वहीं बात कर ले भाग चार का, तो भाग चार क्या है बोलिए, भाग चार आपका राज्य के नीति निर्देशित तत्व है, राज्य के नीति निदेशक तत्व, जिसको आप डीपीएसपी कहते हैं। ये कहां से, यानी अनुच्छेद कितना से है ये डीपीएसपी, तो याद रखिए अनुच्छेद जो है आपका छत्तीस से लेकर के इक्यावन तक है, छत्तीस से इक्यावन तक है। वहीं आप बात कर ले भाग चार के क, भाग चार जब आ गया तो इसका चार यानी भाग चार का दो पार्ट है, भाग चार के क या ए पार्ट्स, ये जो है आपका किससे, मौलिक कर्तव्य से है, मौलिक कर्तव्य से। अनुच्छेद की बात कर ले इसमें तो अनुच्छेद जो है आपका बोलिए अनुच्छेद इक्यावन ए है। वही भाग हम छठा की बात करेंगे तो भाग छठा जो है आपका राज्य सरकार से संबंधित है, किससे है, राज्य सरकार से संबंधित, यानी ये स्टेट गवर्नमेंट से संबंधित है, राज्य सरकार। अनुच्छेद पूछ दे अगर तो आप बता दीजिएगा एक सौ बावन से लेकर के दो सौ सैंतीस तक है, एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक है, ये बात याद रखिएगा, मुख्य बातें हैं, ठीक है। और एक और इसमें थोड़ा पंचायत और नगर पालिका से संबंधित, यानी भाग नौ जो है, भाग नौ ये आपका पंचायत से है। और वहीं पे बात हम कर लें भाग नौ क की, ये नगर पालिका से है, नगर पालिका से, ठीक है। कभी कभी चुनाव से संबंधित भी पूछ देता है तो भाग पंद्रह जो है वो चुनाव से है, चुनाव भाग पंद्रह। कभी कभी पूछ देता है आपसे, क्या पूछेगा कि आपातकालीन जो है किस भाग में है, तो आपात इमरजेंसी जिसको कहते हैं, यानी इमरजेंसी की बात करिए, इमरजेंसी ये आपका भाग अठारह में है, कितना में, भाग अठारह में। चलिए वर्तमान में अगर बात किया जाए तो कुल जो है बाईस भाग है, अगर लेकिन उसकी सीरियल नंबर से अगर पार्ट को काउंटिंग करिएगा तो कुल हमारे भाग जो हो जाएंगे पच्चीस हो जाएंगे। ऐसे काउंटिंग से हमारे सीरियल नंबर में भाग बाईस है, लेकिन अगर काउंटिंग से अगर गिनिएगा भाग को मिला करके तो कुल हमारे पास पच्चीस हो जाएंगे भाग। जैसे भाग नौ हो गया, नौ के क हो गया, उसी तरह से आपका क्या है चार है, चार के क है, तो ये मिला करके आप कर लेंगे तो ये पच्चीस हो जाएंगे आपको, ठीक है। तो ये मुख्य जो है भाग आपको माइंड में रखना था, ठीक है। यहीं पे पूछ जाता है कभी कभी कि संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन से रिलेटेड यानी जो है दिया हुआ है? तो भाग 20 जो है संविधान संशोधन से रिलेटेड है, संविधान संशोधन से संबंधित है, संशोधन भाग 20। चलिए, तो मुख्य बातें थी आपको जो है याद रखने की थी, ये चीज़ आप माइंड में रख लीजिएगा। चलिए ठीक है, आइए अगला प्रश्न हमारा आता है। निम्नलिखित में से किस देश ने तीन बार एशियाई खेलों की मेजबानी की है? तो तीन बार एशियाई देश को मेजबानी करने वाला हमारा दक्षिण कोरिया है। कितना बार किया? तीन बार किया। कब कब किया? तो याद रखिए, एक बार किया आपका 1986 में, एक बार किया 2002 में और एक बार किया 2014 में। ठीक है, चलिए तीन बार किया। ये पूछा आपसे है। चलिए आपसे अगर क्वेश्चन पूछ दे कि सर्वाधिक बार, सबसे ज्यादा बार किसने किया है मेजबानी, तो सबसे ज्यादा बार मेजबानी करने वाला जो है आपका थाईलैंड है। यहां पे लिख लीजिएगा, सबसे ज्यादा बार मेजबानी, मेजबानी थाईलैंड। कितना बार? चार बार। कब कब किया? तो या इसको लिख लीजिए डेट आप, 1966, 1970 और 1978 और उन्नीस सौ अंठानवे। ठीक है, ये बात आप याद रखिएगा। यानी सबसे ज्यादा बार मेजबानी करने वाला कौन है? थाईलैंड है, चार बार किया। अगर यहीं से पूछ दिया जाए कि एशियाई ओलंपिक खेल में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला कौन है, सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला, सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला चीन है। कौन है? चीन है। अब अगर आपसे पूछ दिया जाए कि जो इससे पहले मतलब कि जो होने वाला एशियाई ओलंपिक खेल था, इसकी मेजबानी किस देश को करनी थी और जो है कोविड नाइन्टीन की वजह से वो स्थगित कर दिया गया, तो इसकी मेजबानी करने वाला चीन ही था, जो कोविड नाइन्टीन की वजह से, कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है कैंसिल हो गया। ठीक है, तो ये बात याद रखिए। वही बात हम लोग कर ले अगर भारत से संबंधित, तो भारत ने अभी तक कितने बार किया है? तो भारत से संबंधित देखिएगा, भारत ने अभी तक दो बार किया है। कब किया है? दो बार किया है। कब कब? एक बार तो उद्घाटन ही समारोह में है उन्नीस सौ इक्यावन में है, और एक बार उन्नीस सौ बिरासी में है। ये बात आप याद रखिएगा। यानी भारत कुल कितने बार किए? भारत जो है दो बार किए, एक बार उन्नीस सौ इक्यावन यानी उद्घाटन करने वाला भारत है, दूसरा बार उन्नीस सौ बिरासी में किए। ठीक है, चलिए अब यहीं पे कुछ इससे संबंधित, यानी जो एशियाई कप हमेशा होता है चार साल पे, कितना पे होता है? यानी चार वर्ष पे होता है एशियाई कप, है ना। एशियाई कप जो होता है कितने देर में होता है? चार वर्ष में होता है। ठीक है, तो अब हमारा जो होने वाला है एशियाई कप वो क्या होने वाला है? बीसवें एशियाई कप होने वाले हैं, जो कब होगा? बीसवें एशियाई कप कप आपका 2026 में होने वाला है, जिसकी मेजबानी कौन करेगा? तो याद रखिएगा इसकी मेजबानी जो है जापान करेगा। कौन करेगा? जापान करेगा। यानी आपका ये आंसर जापान से संबंधित हो गया। यानी जो होने वाला 2026 में जो एशियाई कप है उसकी संख्या क्या है? बीसवां होगा, जो होगा वर्ष 2026 में, प्रत्येक चार साल पे होती है, जिसकी मेजबानी जापान करेगी। ठीक है, अगर वहीं पे बात कर लीजिए 2030 में कौन मेजबानी करेगा? तो 2023 में जो है, 2030 में, 2030 में कतर करेगा मेजबानी। ठीक है, वहीं अगर बात कर दे आपसे 2034 में कौन करेगा? तो 2034 में जो है सऊदी अरब करेगा। कौन करेगा? सऊदी अरब करेगा। यहीं पे लिख दें हम 2034 सऊदी अरब। ये हमारा बीसवां है, तो 2030 हमारा क्या होगा? इक्कीसवां, और 2034 होगा हमारा बाईसवां, यानी बाईसवां ये हमारा सऊदी अरब करने वाला है। ठीक है, तो ये मुख्य बातें आप इससे संबंधित याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आइए अगला प्रश्न में। बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? बताइए। बक्सर के युद्ध कब हुआ? चले पहले जान लेते हैं कि बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया। तो बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व जो है हेक्टर मुनरो ने किया। ठीक है, बक्सर का युद्ध होता कब है? कुछ तथ्य बात जान लेते हैं। बक्सर का युद्ध होता है 22 अक्टूबर, 22 अक्टूबर 1700 कब बोलिए? 22 अक्टूबर 1764। एक मिनट, चलिए 22 अक्टूबर 1764 में होती है। ठीक, किसके किसके बीच होती है? तो याद रखिएगा ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है, बंगाल के नवाब, बंगाल के नवाब मीर कासिम और अवध के नवाब के नवाब सम्राट शाह आलम द्वितीय, शाह आलम द्वितीय के बीच होती है। किस अन्य के बीच होती है? ठीक है ना। 22 अक्टूबर यानी जो बक्सर का युद्ध हुआ यह अंग्रेजों के लिए निर्णायक युद्ध साबित हुआ, निर्णायक युद्ध साबित हुआ। इसी युद्ध के बाद जो है ये पनप गया। अगर सवाल आपसे पूछ दिया जाए कि जो बक्सर का युद्ध हुआ वो किस संधि से समाप्त हुआ, तो याद रखिएगा इलाहाबाद के संधि से समाप्त हुआ। यानी ये युद्ध समाप्त हुआ किस संधि से? इलाहाबाद की संधि से, इलाहाबाद की संधि से। अब आपसे पूछा जाएगा कि इलाहाबाद की संधि किसके किसके बीच हुई, तो इलाहाबाद की संधि जो है ईस्ट इंडिया कंपनी और शाह आलम द्वितीय के बीच हुई, शाह आलम द्वितीय के बीच।
द्वितीय इस संधि में क्या हुआ? तो इस संधि में जो है ब्रिटिश के पास दीवानी आ गया और शाह आलम द्वितीय के पास प्रशासनिक आ गया। तो ये बात भी याद रखिएगा आप, ठीक है। चलिए, यानी इलाहाबाद की संधि से ये युद्ध समाप्त होता है और इस संधि में ब्रिटिश के पास क्या आ जाता है? तो ब्रिटिश के पास जो है दीवानी मतलब टैक्स का मामला आ जाता है और इसके पास जो है प्रशासनिक आ जाता है। और यहीं से ही रॉबर्ट क्लाइव जो है दोहरी शासन प्रणाली लाती है, ठीक है। दोहरी शासन शासन प्रणाली रॉबर्ट क्लाइव की आती है। तो अब ये यहाँ तक हम लोग इससे मुख्य बातें जो थी इसको याद रख लेना था जो जानकारी के रूप में। अब क्लाइव की बात करेंगे हम, तो क्लाइव जो है दो बार बंगाल का गवर्नर बना, ठीक है, बंगाल का गवर्नर रहा और इसी ने ही दोहरी शासन लाया, दोहरी शासन लाया। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि सेना का यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो किया था, British East India company company का नेतृत्व किसने किया था, तो कंपनी का नेतृत्व जो है आप याद रखिएगा चार्ल्स आयरकूट, यानी आयरकूट नहीं है, हेमेस्टम जो है, हेमेस्टम यानी लिख लीजिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का नेतृत्व जो है हैंडस्टन किया था, ठीक है। ये था आपका 1760 से 1765, ये राज्यपाल था। क्या था ये? राज्यपाल था, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। अब यहीं पे आती है बात चार्ल्स आयरकूट की, तो चार्ल्स आयरकूट जो है ये आपका द्वितीय एंग्लो मैसूर युद्ध जो लड़ी गई थी, जिसमें आपका किसको किसको हार हुई थी, टीपू सुल्तान की बात आप करते हैं। चलिए टीपू सुल्तान यानी आप यहाँ पे रखिएगा आयरकूट, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, आंग्ल मैसूर में ये इसी का कूटनीति, इसी का उपज है द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। आंग्ल मैसूर युद्ध का जो नेतृत्व करता है वो आयरकूट ही है। कौन है? आयरकूट है। और यहाँ पे जो है हैदर अली को पराजित करके सिक्का जमा लेता है मैसूर में, ठीक है। चलिए आइए अगला प्रश्न आते हैं हम लोग। चंगाई नृत्य नृत्य किस भारतीय राज्य से संबंधित है? तो चंगाई जो है ये चंगाई आप याद रखिए आपका नागालैंड से संबंधित है। किससे? नागालैंड से संबंधित है, ठीक है। चंगाई से संबंधित हम लोग कुछ और बात कर लेते हैं कि आखिर नागालैंड में चंगाई को और क्या-क्या कहा जाता है, ठीक है। और चंगाई किसके द्वारा मनाया जाता है? तो याद रखिए चंगाई जो है चंग जनजाति द्वारा मनाई जाती है, चंग जनजाति द्वारा मनाई जाती है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। दूसरा इसमें क्या है, इसमें जो है अपनी संस्कृति को लेकर के आपस में जनजाति के बीच में क्या होता है, संबंध बढ़ता है। दूसरी बात, इस नृत्य का मतलब क्या होता है, संबंध को बढ़ाना, ठीक है। चलिए ये मुख्य बातें आप याद रखिएगा चंगाई से संबंधित, और चंग जनजाति द्वारा मनाई जाती है। वहीं पे बात अगर कर दे महाराष्ट्र ये मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश की जो है राजकीय नृत्य क्या है, तो याद रखिए आपका गौर मारिया, गौर मारिया ये मध्य प्रदेश का है। और गौर मारिया के अलावा भी इसमें मटकी नृत्य भी है। क्या है, मटकी नृत्य, ठीक है। वही बात हम करें अगर महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र की जो है लोमनी और तमाशा है। महाराष्ट्र के क्या है, लोवनी या तमाशा। वही हम झारखंड की करें तो झारखंड की जो है संथाली या छऊ, संथाली या छऊ है, ठीक है। ये बातें आप मुख्य तथ्य याद रखेंगे। चलिए आगे हम लोग अगला प्रश्न आते हैं। बांग्लादेश का राष्ट्रीय फल कौन सा है? बांग्लादेश का राष्ट्रीय फल जो है वो कटहल है। क्या है? कटहल है। चलिए बांग्लादेश के बारे में मुख्य तथ्य अभी जो है बहुत न्यूज सरगर्म है। अभी वर्तमान में बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री थी शेख हसीना, वो शेख हसीना इस्तीफा देकर के देश छोड़ दिए, इस्तीफा देकर देश छोड़ी। आपसे पूछा जाएगा कि शेख हसीना किस पार्टी से संबंध रखती थी, तो अवामी, अवामी पार्टी से, ठीक है ना, अवामी पार्टी से संबंध रखती थी, ये याद रखिएगा, ठीक है। या अवामी लीग कह लीजिए, अवामी लीग कह लीजिए, बांग्लादेश का अवामी लीग, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि वर्तमान में प्रधानमंत्री के रूप में यानी अंतरिम सरकार के रूप में किसने शपथ लिया है, तो अभी प्रधानमंत्री के रूप में अंतरिम सरकार के रूप में जो है शपथ लेने वाले अंतरिम सरकार के रूप में मोहम्मद यूनुस है, मोहम्मद यूनुस, ये याद रखिएगा। कभी कभी पूछ देता है कि बांग्लादेश ने राष्ट्रीय प्रतीक जो है किस वर्ष अपनाया, तो बांग्लादेश राष्ट्रीय प्रतीक जो है, राष्ट्रीय प्रतीक 1971 में अपनाया। बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान अगर पूछ दे, राष्ट्रीय गान अनार सोनार बांग्ला जो है ये राष्ट्रीय गान है। राष्ट्रीय वृक्ष की बात अगर कर दे तो राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? आम है। राष्ट्रीय पुष्प की बात करें बांग्लादेश की तो राष्ट्रीय पुष्प की जो है वाटर लिली है, वाटर लिली है। राष्ट्रीय जो है राष्ट्रीय जानवर की, राष्ट्रीय पशु की बात करें, पशु की, तो पशु जो है रॉयल टाइगर है, रॉयल टाइगर ये बांग्लादेश से संबंधित है। अगर यहीं पे पूछ दे आपसे कि राष्ट्रीय पक्षी कौन है बांग्लादेश का, तो राष्ट्रीय पक्षी जो है डोयल है, पक्षी डोयल है। तो ये बांग्लादेश से संबंधित आपको बता दिया गया आपको। चलिए ठीक है, ये चीज़ को एक बार देख लीजिएगा। आइए अगला प्रश्न में आते हैं हम लोग। चलिए अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किस रसायन का उपयोग तैयारी, भंडारण और वितरण के दौरान खाद्य पदार्थों और पेय पदार्थों का को धीमा करने और उनका रंग बदलने के लिए परिरक्षक के रूप में किया जाता है? तो बिल्कुल आप याद रखिए, इसको कहा जाता है सल्फाइड। क्या यूज किया जाता है? सल्फाइड का कुछ फार्मूला कुछ इस प्रकार होता है, S O three twice F minus. इसका प्रयोग करके उस ए, कोई भी फल सब्जी को लंबे समय तक स्टोर किया जा सकता है, उसका रंग बदले बिना, ताकि मार्केट में उसका डिमांड बरकरार रहे। लेकिन इसका दुष्प्रभाव भी है। सल्फाइड का दुष्प्रभाव क्या है कि ये अगर इसके सेवन से जिनको अस्थमा का प्रॉब्लम है उनके साथ ये एक समस्या उत्पन्न कर देता है, मतलब श्वसन प्रक्रिया को में ये बाधक बन जाता है। ठीक है, यानी अस्थमा वाले के लिए दिक्कत है, या लगातार अगर इस तरह के फल सब्जी को सेवन किया जाए तो अस्थमा होने की भी संभावना है। तो ये बात आप जो है माइंड में रखेंगे। ठीक है, इसका प्रयोग किया जाता है। वहीं पे जो दिया हुआ है नाइट्रस ऑक्साइड, इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। नाइट्रस ऑक्साइड का फॉर्मूला होता है एन टू ओ। इसको हम लोग लॉफिंग गैस के भी नाम से जानते हैं, जिसको आप हास्य गैस कहते हैं, है ना। इसको अगर समुचित रूप से अगर हंसाना हो तो इस गैस का प्रयोग किया जाएगा। दूसरी बात इसके बारे में याद रखिएगा, क्या याद रखिएगा बोलिए? दूसरी बात इसके बारे में याद रखिएगा कि अगर मान लीजिए संवेदनशील या दर्द को कम करना हो, जिसको आप एनेस्थेसिया के रूप में कहते हैं या एनाल्जेसिक के रूप में कहते हैं, या एनेस्थेसिया कह लीजिए इसको, एनेस्थेसिया बेहोशी की दवा या एलर्जेसिक, एलर्जेसिक, एलर्जेसिक दर्द निवारक के रूप में इस्तेमाल नाइट्रस ऑक्साइड को किया जाता है। ठीक है, चलिए वही बात अगर हम लोग कर ले तो फॉजिन, फॉजिन का जो सूत्र होता है सी ओ सी एल टू, इसको जो है युद्ध हथियार के रूप से भी जाना जाता है, युद्ध हथियार के रूप में जाना जाता है। ठीक है, फॉजिन ये जब पहला फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था उसमें इसका जो है प्रभाव बहुत ज़्यादा देखने को मिला था फॉजिन का, तो ये याद रखिए युद्ध हथियार के नाम से जाना जाता है। क्लोरीन जो है, ये क्लोरीन आप याद कर सकते हैं यानी ब्लीचिंग के रूप में या पानी को साफ करने में, पानी साफ करने में इसका प्रयोग क्लोरीन को किया जाता है, सी एल टू को किया जाता है। ठीक है, चलिए तो ये मुख्य तथ्य थी जो इससे संबंधित आपको रखनी थी याद, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
चलिए बताइए, निम्नलिखित में से संगीतकारों और उनके वाद्य यंत्रों की कौन सी जोड़ी गलत है? कौन सी जोड़ी गलत है? तो बिस्मिल्लाह खान का संबंध शहनाई से, ये सही है आपका। पंडित रामनारायण का संबंध सरोद, सरोद से नहीं है, ये सारंगी से है, तो हमको लगता है गलत है, यही है, ठीक है। और एन राजन का जो है संबंध वायलिन से है, ये सही है। पंडित रविशंकर पर ये सितार से है, बिल्कुल सही है। यानी सावेद से सरोद से संबंध जिस व्यक्ति का है उस व्यक्ति का नाम क्या है? सरोद से संबंध रखने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। अमजद अली खान, अमजद अली खान, ये सरोद से रखने वाले संबंध है, ठीक है ना। चलिए ये बात याद रख लीजिएगा। आइए अगला प्रश्न आते हैं हम लोग। सिस्मोग्राफ का उपयोग मा, डैश मापने के लिए किया जाता है। बिल्कुल, सिस्मोग्राफ क्या है? यानी पृथ्वी के अंदर जो कंपन होती है उसको मापने के लिए जो ये सिस्मोग्राफ का जो प्रयोग किया जाता है, यानी आखिर भूकंप को मापने के लिए किया जाता है। किसको? भूकंप को मापने के लिए किया जाता है। भूकंप को मापने या उसकी तीव्रता को रिकॉर्ड करने के लिए जो हमारे पास यंत्र है उसका नाम क्या है? यानी आप कह लीजिए भूकंप की तीव्रता, तीव्रता या उसको रिकॉर्ड करने वाला, रिकॉर्ड करने वाला यंत्र किसके द्वारा किया जाता है? तो ये आप याद रखिए, दो नाम है इसके, दो नाम आपका याद रखना है। एक है रिक्टर स्केल और एक है, बोलिए, एक है आपका मैकेली स्केल, साइंटिस्ट के ही नाम पे है मैकेली स्केल। दो है, ये इन दोनों से जो है भूकंप की तीव्रता और उसका जो है रिकॉर्ड रखा जाता है। यानी कौन है? रिक्टर स्केल और मैकेली स्केल। ये आपका एक यंत्र है जो भूकंप तीव्रता को मापा जाता है। यहीं पे याद रखिएगा कि भूकंप से संबंधित जो अध्ययन किया जाता है उसको हम लोग कहते हैं अध्ययन सिस्मोलॉजी। क्या बोलेंगे? सिस्मोलॉजी। तो ये बातें आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, ठीक है ना, चलिए आगे क्वेश्चंस में आते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सा स्टार्च का दूसरा नाम है जो मुख्य रूप से बीज, फल, कंद, जड़ों और पौधों के तनों के गुर्दों में पाया जाता है, विशेष रूप से मकई, आलू, गेहूं और चावल में? तो अब देखिए इसमें स्टार्च का जो है लैटिन नेम पहले जान लीजिए क्या होता है। स्टार्च का लैटिन नेम जो होता है, लैटिन नेम जो होता है अमाइलम होता है। क्या होता है? अमाइलम, ठीक है, ये याद रखिए। स्टार्च ही जो है यानी स्टार्च पौधे में संग्रहित रहता है, ही रहता है। कौन रखता है इसको? इसको रखता है क्लोरोप्लास्ट। कौन रखता है? क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट जो रखता है, इसके बारे में और एक याद रखिए, कभी कभी पूछ देता है कि मोनोमर या पॉलीमर, तो याद रखिए पॉलीमर है। क्या है? पॉलीमर के रूप में स्टोर होता है, के रूप में, ठीक है, ये स्टोर होता है। ये अनब्रांच्ड है, अशाखित है, कभी कभी शाखित और अशाखित भी पूछ जाता है। वहीं पे हम लोग बात कर ले जो एनिमल्स में जो स्टोर होता है फूड, उसका नाम है ग्लाइकोजन। ये शाखित होता है। क्या होता है? ये शाखित होता है। ये कहाँ स्टोर होता है? यकृत लीवर में, यकृत में, है ना। ये भी क्या है? ये भी आपका पॉलीमर है, है ना। ये बातें आपको रखना था याद, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे आ जाएगा कि हम लोग जो खाते हैं आलू चावल जो भी खाएं उसमें हमारा स्टार्च होता है, और उस स्टार्च को तोड़ने वाला हमारे शरीर के अंदर कौन एंजाइम है? तो स्टार्च को तोड़ने वाला एंजाइम जो है, यहीं पे लिख लूँ, इसको तोड़ने वाला एंजाइम एमाइलेज है। एमाइलेज का दूसरा नाम टाइलिन भी है, टाइलिन भी है, ठीक है। तो ये बात आप याद रखिएगा। वहीं पे आपका जो है ओलेस्ट्रा क्या है, सैम्पोनिन क्या है, जिंक क्या है। तो देखो ये, ये याद रखिए, सैम्पोनिन जो है ये लैटिन वर्ड से बना, शैम्पू से बना है, शैम्पू से बना हुआ सैपोनिन है। ये क्या होता है? ये पौधे की जड़ों में पाया जाता है तना, और ये प्राकृतिक रूप, प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला ये रसायन है, रसायन सैपोनिन है, रसायन है प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला, ठीक है। ये पौधों की जड़ों में पाया जाता है, जड़ों में, ठीक है। चलिए, ये जब पानी में घुल जाता है तो घुलने के बाद ये एक साबुन के तरह झाग उत्पन्न करता है। तो सैपोनिन आप याद रखिएगा झाग भी देता है ये, है ना। इसीलिए इसको प्राकृतिक रूप से शैम्पू कहा जाता है, या इसी को क्या कहा जाता है, प्राकृतिक रासायनिक कहा जाता है, ठीक है। यहीं पे बात कर लीजिए ओलेस्ट्रो का, तो ये ओलेस्ट्रो जो है कुछ नया चीज नहीं है, ये याद रखिए। चीनी जो हम लोग यूज करते हैं, चीनी में जो है नहीं घुलने वाला या हम लोग मनुष्य जो है मानव इस वसा को पचा नहीं पाएगा, ठीक है। ये चीनी में मिलने वाला अधिकतर कोलेस्ट्रॉल है, तो यही चीज़ कहा जाता है कि अगर चीनी का ज़्यादा सेवन करेंगे तो वो आपका यानी ये जो कोलेस्ट्रॉल है आपके शरीर के अंदर डाइजेस्ट नहीं होगा और ये फैट के लेवल को बढ़ाते चलेगा, ठीक है ना, और जिससे आपका जो शरीर क्या होगा, हेल्दी हो जाएगा, मोटापा आ जाएगा। तो इससे बचने का प्रयास करना है। आइए अगला प्रश्न हमारा कौन सा है देखते हैं। दिल्ली सल्तनत की निम्नलिखित में से किस व्यवस्था का बहमनी और विजयनगर साम्राज्यों पर प्रभाव था? तो ये याद रखिए आप, इक्तादारी। क्या था? इक्तादारी, ठीक है। इक्तादारी को ही हम लोग क्या कहते थे? दिल्ली सल्तनत की निम्नलिखित में से किस व्यवस्था का बहमनी और विजयनगर, यानी इक्तादारी। इक्तादारी क्या होता था कि इसमें जो दिल्ली सल्तनत का जो क्षेत्र में दृष्टि में जो भी क्षेत्र होता था वहां से राजस्व वसूलना, इक्तादारी का मतलब था टैक्स को वसूलना, राजस्व वसूलना, ठीक है, ये याद रखिए। और दूसरी बात याद रखिएगा क्या, इक्तादारी तो आपका हो गया। दूसरा बात आपको याद रखना है कि आखिर इसमें वालिस क्या है, तो वालिस जो है एक द्वीप का नाम है, याद रखिए एक द्वीप का नाम है। यहीं पे चहलगामी क्या है, तो चहलगामी इल्तुतमिश द्वारा 40 गुलामों के दल को निकालना, जिसमें वो उसमें जो जैसा जो गुलाम होता था, यानी इल्तुतमिश, इल्तुतमिश द्वारा स्थापित 40 गुलामों का दल चहलगामी कहलाया। लागू करने वाला आपका इल्तुतमिश और खत्म करने वाला इसी के अंदर रहने वाला गुलाम जो 40 दलों में गुलाम शामिल था उसका नाम था बलबन। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि चहलगामी को खत्म किसने किया, तो याद रखिए बलबन जो है चहलगामी प्रथा को खत्म किया, चहलगामी प्रथा को खत्म किया और इल्तुतमिश के पूरे परिवार को मार करके जो है ये बलबन जो है शासक बना, ठीक है। चलिए बीटी कच्ची क्या है, तो बीटी कच्ची कुछ नहीं है, ये नया चीज अलग है, ये कुछ है ही नहीं, ठीक है। आइए अगला प्रश्न में आते हैं हम लोग। जब C H three C H two O H को ओ टू के साथ प्रतिक्रिया करता है तो क्या उत्पाद बनता है? तो क्या उत्पाद, पहले उत्पाद देख लीजिए। उत्पाद तो बनेगा कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मुक्त करेगा, ठीक है। तो इसका हम लोग उत्पाद देख लेते reaction. C two H five O H को हम लोग रिएक्ट कराना है ऑक्सीजन से। तो देखिए जब भी कोई कार्बनिक पदार्थ होगा, जब उसको ऑक्सीजन यानी ऑक्सीजन जब भी होता है वो जलाने में मदद करता है। क्या करता है? ऑक्सीजन जलाने में मदद करता है। तो ऑक्सीजन जलाने में मदद करता है तो कोई भी कार्बनिक पदार्थ जो कार्बन से बना होगा वो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त करेगा और वाटर मुक्त करेगा। इसमें वाटर है, कार्बन से बना हुआ पदार्थ जलने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त करेगा ही करेगा, और उसमें हाइड्रोजन है तो वाटर भी मुक्त करेगा आपका। तो ये हमारा आंसर इस तरह से हो जाएगा, आप पकड़ लेंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के भाग तृतीय में मौलिक कर्तव्यों को नहीं रखा गया क्योंकि भाग तृतीय है, यानी भाग तृतीय जो है ये वाद योग है। ठीक है, मौलिक कर्तव्य को ये याद रखिए, मौलिक कर्तव्य पहले संविधान में शामिल नहीं था। आपसे पूछा जा सकता है कि आखिर मौलिक कर्तव्य को किसके सिफारिश पे डाला गया, तो याद रखिए किसके सिफारिश पे डाला गया और कब डाला गया, यानी बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 स्वर्ण सिंह के सम, जो है सिफारिश पर। ठीक है, ये याद रखिए डाला गया, जो सूचीबद्ध है अभी मूल कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य के बारे में याद रखिए कि मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार दोनों एक दूसरे के विपरीत है। मौलिक अधिकार के विपरीत है मौलिक कर्तव्य कर्तव्य। ठीक है, मौलिक कर्तव्य पे कानूनी कार्यपालिका यानी कानूनी रूप से उसको हम लोग लागू नहीं कर सकते हैं, ये स्वेच्छा है। मौलिक कर्तव्य आपकी इच्छा, रक्षा करिए या ना करिए आपकी मर्जी है ना, सम्मान करिए या ना करिए, ये चीज़ मौलिक कर्तव्य था। और ये मैं आपको बता दूं कि पहले जब ये चीज़ लाया गया तो उस समय मौलिक कर्तव्य की संख्या थी दस, मौलिक कर्तव्य की संख्या थी दस, जिसका संशोधन कर करके छियासीवें संविधान संशोधन 2002 में इसको कर दिया गया ग्यारह। यानी अब अगर आपसे पूछ दिया जाए कि कुल मौलिक कर्तव्य कितने हैं, तो कुल मौलिक कर्तव्य जो है हमारे पास ग्यारह है। कितने हैं? ग्यारह। ये बात याद रखिएगा। ठीक है, चलिए कोई दिक्कत यहां तक बोलिए। चलिए आते हैं हम लोग अगला प्रश्न में। डैश एक प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक है जिसका सूत्र है सी सिक्स एच फाइव टू, यानी इसी को हम लोग कहते हैं फेनॉन कहते हैं, यानी सिर्फ सी सिक्स आपका एच फाइव है, इसको हम लोग फेनॉन कहते हैं। और सी ओ लगा हुआ है, ये आपका बेंजोफेनॉन से संबंधित है, यानी बेंजोफेनॉन आपका ये होगा कीटोन ग्रुप। अगर इसका स्ट्रक्चर की बात करें तो कुछ इस प्रकार होता है, दो बेंजीन रिंग होगा, इससे ये कार्बन जुड़ा होगा, उस कार्बन से ऑक्सीजन जुड़ा होगा, ये आपका बेंजोफेनॉन है। ठीक है, ये याद रखिए। चलिए अगला प्रश्न, वर्ष 1932 में स्थापित हरिजन सेवक संघ के संस्थापक कौन थे? तो हरिजन संघ सेवक के संस्थापक कौन थे? महात्मा गांधी। आखिर हरिजन सेवक संस्था जो है, हरिजन शब्द का अर्थ क्या था? तो अर्थ गांधी जी ने अछूतों के लिए एक टर्म यूज किए थे, क्या? ईश्वर का संतान, ईश्वर का संतान।
और ये हरिजन सेवक संघ की स्थापना करने का उद्देश्य क्या था? करने का उद्देश्य यह था कि जाति को, छुआछूत को खत्म करना, लिंग का मामला खत्म करना, स्वर्ण का स्थिति को खत्म करना। और इस चीज ये जो लागू हुआ, इससे पहले गांधी जी को ऐतिहासिक अनशन करना पड़ा, अनशन, और ऐतिहासिक अनशन का ही कारण बना पूना पैक्ट। जो पूना पैक्ट होता है आपका कब? 1932 में, ठीक है। चलिए, और ये याद रखिए कि हरिजन नाम से ही एक पत्र भी प्रसारित हुआ है, है ना, जो महात्मा गांधी ही के जाता है, महात्मा गांधी का ही जाता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा बात। चलिए, वही बात हम लोग अगर कर ले ज्योतिबा फुले की, तो ज्योतिबा फुले का श्रेय जो ये महाराष्ट्र से आती हैं और इनका जो है सत्यशोधक समाज, सत्यशोधक समाज का, सत्यशोधक समाज संगठन का श्रेय जाता है ज्योतिबा फुले का, ठीक है। वही बात हम लोग कर ले बी आर अंबेडकर जी के, तो अंतिम सरकार में ये जो होते हैं कानून मंत्री, ठीक है, कानून मंत्री और न्याय मंत्री होते हैं अंतरिम सरकार में। भारतीय संविधान के जनक के रूप में बी आर अंबेडकर को भी जाना जाता है, संविधान के जनक के रूप में। बी आर अंबेडकर साहब से संबंधित कुछ बातें याद रखिए, राजनीतिक पार्टी और इनका कुछ सामाजिक संगठन। तो राजनीतिक पार्टी जो है, कहां पे लिखूं इनका, यहीं पे ले ले आता हूं। राजनीतिक पार्टी, जिस राजनीतिक पार्टी से ये संबंध रखे, तो यानी याद रखिए राजनीतिक पार्टी इनका कौन कौन है, जो है अनुसूचित जाति फेडरेशन पार्टी, ठीक है। दूसरा आपका independent labour party, independent labour party, और तीसरा आपको याद रखना है इसमें, क्या याद रखिएगा, Republic Party of India, Republic Party of India, ठीक है। ये तीन पार्टी थी आपका, अनुसूचित जाति और इंडियन लेबर पार्टी और रिपब्लिक पार्टी ऑफ इंडिया, ये आपका जो है राजनीतिक पार्टी से संबंध रखने वाले बी आर अंबेडकर जी है। यहीं पे सामाजिक अगर हम बात करेंगे सामाजिक स्तर पे, तो सामाजिक में आप याद रखिए हितकारिणी सभा, यहाँ ले लेता हूं मैं, सामाजिक स्तर से हितकारिणी सभा, ये आपका सामाजिक संगठन है। और दूसरा इसमें आप याद रखिएगा समता सैनिक दल, ये भी आपका भीमराव अंबेडकर से ही है, समता सैनिक दल, ठीक है, चलिए आइए अगला प्रश्न। सोहन सिंह भकना और हरदयाल मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस संगठन से जुड़े थे? तो गदर पार्टी से। गदर पार्टी की स्थापना कब होती है? तो गदर पार्टी की स्थापना 1913 में होती है। और इसको खत्म कब कर दिया जाता है? औपचारिक रूप से 1948 में इसको खत्म कर दिया जाता है। ठीक है, चलिए किसान सभा की बात करिए तो किसान सभा का संगठन कब होता है? याद रख लीजिए यहाँ पे, ताकि आपको याद रहेगा कुछ। ठीक है, किसान सभा का संगठन जो होता है 1936 में होता। सहजानंद, याद रखिए प्रथम मुख्य चेहरा सहजानंद। ठीक है ना। चलिए वहीं पे अगर बात करें हम लोग युगांतर की, तो युगांतर जो है आपका होता है कब? 1906 में कलकत्ता में स्थापित किया जाता है। और युगांतर, युगांतर नाम से पत्र भी है, पत्रिका। चलिए अनुशीलन समिति की बात करें तो ये अनुशीलन समिति के संगठन जो होता है उन्नीस सौ स्थापना 1906 में होता है। चलिए युगांतर और अनुशीलन समिति में जो व्यक्ति युगांतर में सम्मिलित है वही अनुशीलन समिति जो है अनुशीलन समिति में भी सम्मिलित है। तो आप लिख लीजिए युगांतर में कौन कौन व्यक्ति जो है शामिल थे, तो याद रखिए कुमार घोष, रविंद्र कुमार घोष, और दूसरा व्यक्ति के नाम आता है क्या? भूपेंद्र नाथ दत्ता, भूपेंद्र नाथ, भूपेंद्र नाथ दत्ता। ठीक है, चलिए ये बात आप याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस शासन, किस शासक के शासनकाल के दौरान चीनी यात्री हेन त्सांग भारत आया था? तो ये याद रखिए हर्षवर्धन के। किसके समय? हर्षवर्धन के। और चीनी यात्री जो आने वाला हेनसांग जो है, ये आप ये जो है बौद्ध धर्म से संबंधित, और यही जो है आपका जो मठ है आपका कश्मीर में नालंदा में, उस मठ में बौद्ध से संबंधित शिक्षा ग्रहण किए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, उस तत्व की पहचान करें जो आधुनिक आवर्त सारणी के समूह एक से संबंधित नहीं है। तो इसमें आपका जो है कोई ऑप्शन ही नहीं है, यानी इसका आंसर आपका कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि चारों समूह एक से ही संबंध रखते हैं। ठीक है, चलिए हरित क्रांति से जुड़े महत्वपूर्ण संस्थानों में से एक भारतीय कृषि अनुसंधान संस्था है जो कहाँ स्थित है? ये आपका नई दिल्ली में। ठीक है, नई दिल्ली में, जिसका जो है ऑर्गेनाइजेशन कौन करता है? ICAR, ICAR Indian Council of Agriculture. यहीं पे कुछ कुछ बातें पूछ, यानी इसकी स्थापना कब होती है, तो इसकी स्थापना आप जो है बात रखिएगा कब? अप्रैल, एक अप्रैल 1905 की स्थापना होती है। ठीक है, नई दिल्ली में। कुछ कुछ कभी कभी कहा ना पूछ देता है कि चावल यानी केंद्रीय चावल का संगठन कहाँ है, तो वो कभी कभी ये जनरल नॉलेज का स्थान से रिलेटेड है, तो इसको जो है एक बार याद रख लीजिए। तो हम हम जो है लिख लेते हैं, कुछ कुछ बातें लिख देते हैं। केंद्रीय चावल अनुसंधान अनुसंधान संस्था कहाँ है? केंद्रीय चावल, तो यह आप जो है याद रखिएगा ये कटक उड़ीसा में, ठीक है, उड़ीसा में। यही आपसे पूछ दे कि गेहूं का अनुसंधान संस्था कहाँ है, तो गेहूं का आप याद रखिए हरियाणा में। कहाँ है? हरियाणा में। मुख्य मुख्य बातें याद रखिएगा। सिर्फ अगर भारतीय चावल कहे, भारतीय चावल अनुसंधान संस्था, तो ये आप रखिएगा हैदराबाद में। कहाँ रखिएगा? हैदराबाद में। यही आपसे पूछ दे गन्ना का, तो गन्ना का जो है प्रजनन ये आपका तमिलनाडु में है, कुटमपुर तमिलनाडु। यहीं पे आपका दलहन से अगर पूछ दे दलहन, तो आप याद रखिए उत्तर प्रदेश कानपुर में, ठीक है। चलिए ये मुख्य बातें याद रखना था आपको, ठीक। आइए अगला प्रश्न, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत की द्विसदनीय संसद का प्रावधान करता है? तो ये अनुच्छेद उनासी है। क्या है? अनुच्छेद उनासी। अनुच्छेद उनासी क्या कहता है कि संसद का निर्माण जो होगा राष्ट्रपति प्लस संसद के दोनों सदन यानी लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा मिलकर के संसद का निर्माण करेगा, है ना, राज्यसभा। ये बात याद रखिएगा। चलिए यहीं पे अगर आपसे पूछ जाए कि अनु, अनुच्छेद जो है नवासी क्या कहता है, तो याद रखिए अनुच्छेद नवासी जो है कहता है राज्यसभा के सभापति से संबंधित, के सभापति, ठीक है, उपराष्ट्रपति होंगे, उपराष्ट्रपति, ये अनुच्छेद नवासी कहता है। यहीं पे अगर बात कर लीजिए कि अनुच्छेद उनसठ क्या कहता है, तो अनुच्छेद उनसठ जो है आप माइंड में रखिएगा, राष्ट्रपति के कार्यालय कैसा होगा, कार्यालय की शर्तें हैं, कार्यालय की शर्तें अनुच्छेद उनसठ है। वही बात कर ले अनुच्छेद उनचास की, तो जो राज्य में जो भी ऐतिहासिक प्लेस है, ऐतिहासिक प्लेस का रक्षा, ऐतिहासिक प्लेस की स्थल जो है, स्थल की रक्षा अनुच्छेद उनचास कहता है, ठीक है। चलिए, कौन सा सोडियम यौगिक अपनी परिरक्षक क्रिया के लिए विभिन्न वस्तुओं जैसे सॉस, सलाद, ड्रेसिंग और पेय पदार्थों में सबसे लोकप्रिय योजक है? तो ये याद रखिए सोडियम बेंजोएट। इसी का प्रयोग करके लंबे समय तक किया जाता है और इसी का प्रयोग से जो समाप्ति तिथि है यानी एक्सपायरी डेट, एक्सपायरी डेट कब खत्म होगा, ये इसी के यूज किया जाता है आपका सोडियम बेंजोएट, ठीक है। चलिए वहीं पे बात कर लीजिए, किसकी बात करिएगा, सोडियम हाइपोक्लोराइड। तो सोडियम हाइपोक्लोराइड को ब्लीचिंग के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। सोडियम फ्लोराइड, सोडियम फ्लोराइड का जो यूज स्टोरिंग में भी किया जाता है, ठीक है ना। और यही बात कर ले सोडियम बाइकार्बोनेट की, तो सोडियम बाइकार्बोनेट को एक क्या सोडा के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, सोडा के रूप में। चलिए तो ये हो गया आपका। आइए, ओलंपिक ध्वज में छल्लो रिंग्स की कुल संख्या होती है, तो याद रखिए ओलंपिक ध्वज में छल्लों की संख्या होती है कुल पांच। ये पांच क्या है? तो ये पांच जो है महाद्वीप को दर्शाता है, ठीक है, ये पांच में कौन कौन है तो याद रखिए, हम ट्रिक बता देते हैं। अ अ अ अ आ ए यू, यानी यही पांच आपका जो है क्या है, महाद्वीप है, जिसमें अ फॉर आपका अमेरिका, ठीक है, क्लियर। चलिए, और ये अ फॉर अफ्रीका, ये है आपका आ ऑस्ट्रेलिया, अ आ ओ कह दीजिए ऑस्ट्रेलिया, और या ओशिनिया भी कहा जाता है ऑस्ट्रेलिया को, ओशिनिया। ए फोर आपका जो है, ए फोर क्या हो जाएगा बोलिए, कौन अफ्रीका का नाम है? हम्म, एशिया, और you for Europe. ठीक है, ये आपका यानी पांच महाद्वीपों को बताता है क्या, ओलंपिक ध्वज में छल्लों का रिंग, यानी कुल पांच रिंग्स होते हैं, जिसमें आपका अफ्रीका की बात करेगा, अमेरिका की बात करेगा, ऑस्ट्रेलिया की बात करेगा, या ओशिनिया हो गया, या यूरोप, एशिया, ये पांच हमारे पास कंटिनेंट है। ठीक है, चलिए, तारीख़ फिरोज शाही के लेखक कौन है? तो तारीख़ फिरोज शाही के लेखक जियाउद्दीन बर्नी है। कौन है? जियाउद्दीन बर्नी है, ये आप याद रखिएगा। यहीं पे बात हम अमीर खुसरो की करेंगे तो ये हमारा भारतीय फारसी के जानकार, ठीक है ना, अमीर खुसरो। अल बुरूनी ने एक अपने यात्रा के जो किताब लिखा अरबी में, उसका नाम है रेहला। ठीक है, इब्न बतूता मोरक्को से आने वाला है। तो ये चीज़ आपको लगता है ये आज का क्वेश्चंस आपके लिए काफ़ी कारगर और बेनिफिशियल साबित हुआ होगा। अगर Gyan Ghar यूट्यूब चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, Gyan Ghar यूट्यूब चैनल से बने रहें। Thank you, thank you so much. जय हिंद साथियों।